हाय गाइस, मैं हूं आमरीन। amreenkaashiyana में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं भी एकदम ठीक हूं। मैं बनाने जा रही हूँ springroll, जो कि बहुत मज़े का बना था और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बना था और बहुत लंबे समय तक ये क्रिस्पी था, सॉगी नहीं हुआ था। और मैंने इसकी sheet भी घर में ही बनाई थी एंड अंदर की stuffing भी घर में बनाई थी। चलिए चलते हैं, दिखाते हैं कैसे बनाया था। और इफ्तार के लिए बहुत बेस्ट रेसिपी है। चलिए चलते हैं, देखते हैं। पहले मैंने एक बाउल लिया है, उसमें डेढ़ कप मैंने मैदा लिया है और थोड़ा सा मैदा मैंने एक चम्मच के करीब निकाल लिया था क्योंकि मैंने ग्लू बनाना था। और आधा चम आधा कप के करीब मैंने यहाँ पे cornflour लिया था, एक चम्मच नमक और छः चम्मच मैंने यहाँ पे oil डाला था। Oil अच्छे से डालेंगे ताकि ये बहुत अच्छा क्रिस्पी हो जाए और बहुत बहुत मज़े का लगे जो इसकी डो होगा। डो को बहुत टाइट गूंदना है, जैसे कि समोसे के लिए गूंदते हैं, बहुत टाइट गूंदना है। और अगर आप हल्का सा सॉफ्ट कर देंगे ना तो वो बिल्कुल अजीब सा हो जाएगा। जितना टाइट गूंदेगा उतना अच्छा springroll बनेगा। और गर्म पानी थोड़ा थोड़ा सा मैंने डाला है पानी और बिल्कुल टाइट से एक डो बना के रख दिया है। पहले थोड़ी देर रेस्टिंग के लिए रख दिया था और फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे इस डो से शीट्स बनाई हैं। और आप लिक्विड डो से बना सकते हो, पर मुझे ये बहुत ज़्यादा बेस्ट लगी और बहुत ज़्यादा इजी भी लगी। और ये हमारा डो हो गया है गूंद के रेडी और बस इतना ही टाइट रखना है। अब इस ये जब तक stuffing बनेगी तब तक ये रेस्ट होएगा और उसके बाद में फिर इसमें हम सारे शीट्स बनाएंगे। और ऊपर से oil लगा के अच्छे से रख दिया है ढक के। फिर इसके बाद stuffing बनाया मैंने, एक कढ़ाई ली है, उसमें दो चम्मच के करीब, दो बड़े चम्मच के करीब मैंने तेल लिया है। बाद में भी तेल ऐड किया था इसलिए मैंने यहाँ पे टोटल बता दिया आपको। एक चौथाई कप सॉरी एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पे लहसुन लिया है, जिसको बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया है और इसको गोल्डन ब्राउन करेंगे। फिर इसके बाद मैंने यहाँ पे ऐड किया है और एक चौथाई कप के करीब स्लाइस करी हुई अनियन, जिसको बिल्कुल पतला पतला स्लाइस किया है। बस हल्का सा इसको ट्रांसलूसेंट होने तक ही सौते करेंगे, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। और क्योंकि मुझे थोड़ा कच्चा कच्चा नहीं अच्छा लगता है, इसकी वजह से थोड़ा सा मैंने अच्छे से सौते किया है, नहीं तो आप बिल्कुल ज़रा सा हल्का सा करके फिर उसमें आप डाल सकते हो। उसके बाद मैंने एक चौथाई कप स्लाइस करी हुई गाजर ली है, एक चौथाई कप स्लाइस करी हुई शिमला मिर्च ली है और अच्छे से इसको भी सौते करेंगे, थोड़ा सा ही सौते करेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी डाला है, यहाँ पे भी डाल के अच्छे से इसको भी थोड़ा सा बस सौते किया है। थोड़ा सौते करने के बाद में बाकी के यहाँ मसाले डाल देंगे। फ्लेम को हाई, जब यहाँ पे सौते करेंगे तो फ्लेम को हाई कर देंगे। और मैंने यहाँ पे एक बड़े चम्मच लाल मिर्ची डाली है, जो जो हरी मिर्ची होती है सूख जाती है, वो रेड हो जाती है, तो वही मिर्ची को चॉप करके डाला है। आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच ज़ीरा पाउडर और एक पैकेट मैगी मसाला। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और हाई फ्लेम पे करेंगे ताकि जो भी पानी रिलीज़ हो बिल्कुल जल्दी से जल जाए और हमारा जो ये है क्रंचीनेस इसका ख़त्म नहीं हो।
बस अच्छे से इसको मिक्स कर दिया है और मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच टोमेटो सॉस डाला है और एक चम्मच vinegar डाला है, एक चम्मच Schezwan sauce डाला है और एक चम्मच सोया सॉस डाल देंगे। अगर आपको तीखा पसंद नहीं है तो आप Schezwan sauce skip कर सकते हो, पर बहुत मज़े का बनता है। एक आधा आधा पैकेट के करीब मैंने यहाँ पे नूडल्स को बॉईल कर लिया था, उसको यहाँ पे ऐड कर दिया। अगर आपको नूडल्स नहीं पसंद है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अगर आपको चिकन में बनाना है तो आप यहाँ पे चिकन ऐड कर सकते हो, पर ये पूरा वेज बनाया था तो इससे बहुत मज़े का बनता है। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे बहुत अच्छे से, सारी जो नूडल्स है उसमें मसाला सब्जियाँ सब अच्छे से कोट हो जाएँ, ताकि फिल करने में बहुत आसानी हो जाए। और हमारी ये stuffing बन के रेडी हो गई। मैं इसको साइड पे करूँगी। और अब ये देखो ये कितना अच्छा मेरा आटा गूंधा है, मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है, बहुत एकदम परफेक्ट आटा गूंद के रेडी हुआ है। और मैं इसको हल्का हल्का सा ऐसे हाथ से मारूंगी और बस ये मेरा आटा बहुत अच्छे से रेडी हो गया है। बस इसकी छोटी छोटी मैं लोइयाँ लूँगी। मैंने जो दो तीन बनाया था तो वो बहुत बड़ा बना दिया था और बाकी की एकदम छोटी छोटी बॉल्स लेनी है, एकदम छोटी छोटी, मैं कैसे बताऊँ, जैसे एक लेमन साइज़ से भी कम आपको बॉल लेनी है। और मैंने ये थोड़ी बड़ी बना दिया था, इससे springroll जो था मेरी तीन sheet तीन शुरू की, एक sheet तो अच्छे से निकल गई थी, दो sheet निकलने में प्रॉब्लम हो रही थी और वो बहुत बड़ा बड़ा springroll बन के रेडी हो गया था। बस इसको पतला पतला सा एकदम बेल लेंगे और इतना बड़ा बेलेंगे। और इसके ऊपर मैंने अच्छे से इसमें लगाया oil, उसके ऊपर मैंने लगाया यहाँ पे सूखा मैदा और उसके बाद में मैंने फिर से एक लेयर लगा दी आटे की। उसके बाद में मैंने फिर से oil लगाया, फिर सूखा मैदा लगाया, फिर से ऊपर आटे की एक लेयर लगा दी। अच्छे से इसको आ, फिर से मैदे के साथ कोट करेंगे और अच्छे से इसको पतला सा बेल लेंगे, थोड़ा बड़ा कर लेंगे। जितनी बड़ी एक रोटी बनती है ना, बड़ी रोटी, उतना ही बड़ा बेलेंगे और बस इसको तवे पे सेक लेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग इसको बेल सकते हो, पर मैं मेरा ये है कि मैंने तीन बनाया था एक साथ। तीन आप लोग मत बनाना, निकलने में बहुत प्रॉब्लम होती है, टूट भी जाता है। तो आप लोग दो, जैसे मैंने तीन करा है वैसे दो करना, दो करने के बाद बस हल्का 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 उलटना पलटना और ये अपने आप खुल जाएगा और ये sheet बन के रेडी हो जाएगी। मैंने फ़र्स्ट टाइम बनाया था तो इसलिए मुझे थोड़ा सा आइडिया नहीं हो रहा था, पर बहुत परफेक्ट बन गया था। ये देखो शीट्स बन गई है, ऐसी मेरी सारी शीट्स बना ली है। और बस देखिए मैंने बाद में छोटी छोटी बनाई है। उसके बाद में बस इसमें जो नूडल्स है इसको अच्छे से इसमें फ़िल करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग फ़िल कर सकते हो, जैसे भी आप कंफर्टेबल हो उस तरह आप फ़िल कर सकते हो। मैंने इसी तरह फ़िल किया है और फ़िल करके बस फोल्ड कर दिया। आप अपने अकॉर्डिंग फ़ोल्ड कर सकते हो। और जो मैंने मैदा निकाला था ना एक चम्मच, और उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल के एक गाढ़ा सा ग्लू बना लिया है। अच्छे से इसको बस लगा के और रख देंगे, ये चिपक जाएगा। सारे मैंने springroll ऐसे ही बना लिए हैं।
सारे मैंने springroll ऐसे बना लिए हैं और ये ज़िप लॉक बैग आपने देखा होगा, मैंने मीशो से मंगाया है। और सारे springroll इसमें फिल करके आप फ्रीज़र में फ्रीज़ कर सकते हो। और इसके बाद में मैंने कुछ springroll को फ्राई कर लिया था और बाकी के फ्रीज़ कर दिया था। ये देखो कुछ springroll मैंने इसमें डाल दिया है। लो फ्लेम पे एकदम अच्छे से फ्राई करेंगे, उलट पलट के एकदम लो फ्लेम पे, ताकि ये अच्छे से पक जाए और ये क्रिस्पी हो जाए और कच्चा ना रहे, क्योंकि मैदा है और थोड़ा सा समय लगता है। और इसी से आप समोसा पट्टी भी बना सकते हो। मैं बहुत जल्दी आपको समोसा पट्टी भी बना के दिखाऊंगी। और बस इसको मैंने इसमें ज-, जाली पे छान लिया है, छान के रख दिया है थोड़ी देर, तब तक ठंडा नहीं होता, नहीं तो ये सॉगी हो जाएगा। और हमारा springroll बन के रेडी हो गया है। आप लोग लाजमी ट्राई करिएगा, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। बाय।